नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Shiv Mahapuran Upay. साल 2023 की शुरुआत बहुत ही शुभ योगों में हो रहा है। हालांकि कर्क राशि वालों, आपकी ढैया भी इस साल 17 जनवरी 2023 को शुरू होगी। ढैया यानी ढाई साल, और ये ढैया आपके ऊपर पूरे ढाई साल रहेगा और ख़त्म कब होगा? 29 मार्च 2025 को आपकी ढैया समाप्त होगी। चलिए समझते हैं सबसे पहले तो साल की शुरुआत और शनिदेव कितने मेहरबान रहेंगे आपके ऊपर, इस ढैया में आपके साथ क्या होगा। तो देखिए, सबसे पहली बात तो साल की शुरुआत 2023 की शुभ योगों में हो रहा है। अश्विनी नक्षत्र कन्या लग्न मेष राशि में होगा और सुबह शिव योग रहेगा, इसके बाद सिद्ध योग और फिर सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा। हालांकि 2023 की शुरुआत में शनिदेव मकर राशि में रहेंगे और 17 जनवरी को कुंभ राशि में आएंगे। जब वो कुंभ में आएंगे तब आपके ऊपर ढैया शुरू हो जाएगा। तो कुंभ राशि में बैठकर शनिदेव कर्क वालों आपके लिए देखिए, सबसे पहली बात उनकी दृष्टि कुंभ राशि में बैठकर वो मेष राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि वालों पर दृष्टि डालेंगे, यानी तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि पड़ेगी। लेकिन आप कर्क वालों एक बात समझ लें कि जैसे शनिदेव की दृष्टि में विष होता है, जहाँ बैठ जाते हैं उस घर को रोशन कर देते हैं, तो ऐसे में आप पूरी तरह से मुश्किलों से आज़ाद हैं, आपके ऊपर कोई खास बड़ा टेंशन नहीं होगा। लेकिन क्या आप अचीव करेंगे अगले ढाई साल में, और जब ढैया समाप्त होगी तब क्या होगा? तो सबसे पहली बात देखिए, शनिदेव की ढैया होती क्या है। देखिए, शनिदेव को हमारे ज्योतिष में नौ ग्रहों में एक प्रमुख स्थान प्राप्त है और इन्हें न्याय का देवता, कर्म का कारक भी माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि शनिदेव जिस पर प्रसन्न हो जाए उस व्यक्ति को रंक से राजा बना देते हैं और जिन पर उनकी क्रूर दृष्टि पड़ती है उस व्यक्ति की मुश्किलें बढ़ा देती है। और ऐसा भी माना जाता है कि इसी जीवन में शनि हमारे कर्मों के मुताबिक ही फल देते हैं। क्योंकि वैदिक ज्योतिष में शनि को सबसे मंद गति से चलने वाला ग्रह कहा गया है और ये एक राशि में ढाई साल तक रहता है, यानी कुंभ राशि में वो पूरे तीस साल के बाद आ रहे हैं। तो 2023 की शुरुआत से ही कुंभ में आएंगे और यहाँ पर सस नामक पंच महापुरुष राजयोग भी बनाएंगे। तो इस राजयोग का फल आपको कितना मिलेगा? और देखिए, उनतीस मार्च 2025 तक चूंकि वो कुंभ में रहेंगे, आपकी ढैया चलेगी। और यहाँ पर चूंकि जो कर्क वाले हैं, आप पर ढैया शुरू तो होगी तो शुरू जो शुरू की ढैया होती है वो थोड़ा सा परेशान करती है, लेकिन आपके लिए उतना आपके ऊपर इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी असर तो होगा। तो क्या होगा इसका प्रभाव, चलिए जानते हैं विस्तार से। पर एक और बात जान लें, शनिदेव इस काल में वक्री भी होंगे 2023 में, जैसे कि 17 जून से 4 नवंबर के बीच जब वो वक्री होंगे तब थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। और चूंकि ढैया चलेगी तो आपको रोज ही ओम शं शनैश्चराय नमः का मंत्र जप करना है। दिन की शुरुआत में कर सकते हैं, ज़्यादा अच्छा होगा आप सब शाम में करें, ज़्यादा नहीं तो कम से कम 11 बार 21 बार आपके लिए बढ़िया होगा। तो कर्क राशि वालों, शनि की ढैया के कारण कुछ कार्यों में थोड़ा सा व्यवधान आएगा, लेकिन आप कड़ी मेहनत से उन तमाम समस्याओं को दूर भगाने में कामयाब भी रहेंगे। कार्यों को पूरा करने की गति थोड़ी धीमी होगी क्योंकि शनिदेव भी थोड़ा धीमा चलते हैं, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पर मानसिक तनाव देंगे। अब जैसे ही ढैया शुरू होता है तो थोड़ा सा सर पे लगेगा जैसे बोझ है, बहुत सारा टेंशन है। कभी-कभी तो ये अलगाव करा देता है रिश्तों में। शनिदेव की ढैया जब चले तो व्यक्ति को बहुत सतर्क और शांत रहना चाहिए, क्योंकि इस पीरियड में मन मस्तिष्क एक थोड़ा सा नकारात्मक जोन में चला जाता है और यहाँ पर क्या होता है, आपके स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी, माता-पिता के स्वास्थ्य में परेशानी, कभी-कभी तो इस ढैया के बुरे प्रभाव से स्वास्थ्य ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है। इसलिए आपको अगर थोड़ा भी आपको लगे खुद का, आपके जीवन साथी का या माता-पिता के स्वास्थ्य में परेशानी है तो तुरंत डॉक्टर के संपर्क में रहें तो उत्तम रहेगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर दबाव है चूँकि मन मस्तिष्क पे, नौकरी रोजगार को लेकर थोड़ी सी मुश्किलें तो आएंगी, हालांकि आपके लिए ज़्यादा बुरा नहीं है वक्त, पर काम के लिए आप अपनी मेहनत और चतुराई दोनों का इस्तेमाल करें तो कामयाबी जरूर पाएंगे। वैसे तो शनिदेव का ढैया शुरू होगा, लेकिन अचानक धन लाभ के योग बनेंगे, खासकर ससुराल पक्ष से धन लाभ के योग बन रहे हैं। किसी तरह के सुख में वृद्धि या सुख की प्राप्ति होती भी दिखेगी। संतान को लेकर थोड़ी सी परेशानी इस समय हो सकती है, हालांकि परिवार वालों का साथ थोड़ा कम मिलेगा। जो भी करेंगे आप अपने दम पर करेंगे। और अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, प्रेम संबंधों में हैं किसी के साथ, तो यहाँ पर थोड़ा सा उतार चढ़ाव होगा, लेकिन ये कब तक होगा? सवा साल, ढैया मतलब ढाई साल। तो पहला जो सवा साल होगा यानी करीब पंद्रह महीने, जनवरी सत्रह जनवरी से लेकर पंद्रह महीने, तो ये पंद्रह महीने थोड़ा सा टेंशन देगा, लेकिन जैसे ही उतरती हुई ढैया समाप्त होगी, शुरू होगी, तो आपकी जो टेंशन है वो समाप्त हो जाएगा। फिर आप जीवन जीने लगेंगे। और उतरती हुई ढैया व्यक्ति को बहुत कुछ देकर जाता है, बहुत कुछ आपको प्राप्त करवाता है।
दूसरी तरफ देखिए, अप्रैल में देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य में, भाग्य भाव में आएंगे तो हर एक कार्य को सफल भी बनाएंगे। वैसे शनिदेव 17 जनवरी को परिवर्तन जो करेंगे, आपकी राशि में शनिदेव आठवें भाव में प्रवेश करेंगे और आठवां भाव अनिश्चितता का भाव है। अब बृहस्पति तो भले ही अप्रैल में परिवर्तन करे, लेकिन वो राहु के साथ आ जाएंगे तो यहाँ पे चांडाल दोष बनेगा। हालांकि राहु केतु का भी इस 2023 में महापरिवर्तन होगा और कुल मिलाकर देवगुरु आपका पूरे साल भाग्योदय करेंगे, भाग्य में वृद्धि करेंगे। हालांकि राहु की वजह से विपरीत परिस्थिति में भी आप बेहतर कर पाएंगे, बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। करियर की बात करें तो अपार सफलताएं लेकर ये वक्त आया है। नौकरी करते हैं तो अच्छे मौके मिलेंगे, वेतन वृद्धि होगी, व्यापार करते हैं तो आपके मुनाफे बढ़ेंगे, धन लाभ के बेहतरीन मौके भी मिलेंगे। धन की बात करें तो देखिए, धन की स्थिति जो अभी तक थोड़ी आपको परेशान कर रही थी, अभी के मुकाबले ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, क्योंकि शनि के आठवें भाव में आपको फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि साल के मध्य में और अंत में आकस्मिक धन लाभ के योग बनेंगे, पैतृक संपत्ति से भी लाभ होगा और निवेश संबंधी कोई योजना बनाया है बनाया है आपने तो ज़मीन मकान में निवेश करने के लिए ये वक्त उत्तम रहेगा। पारिवारिक जीवन की बात करें तो राहु केतु आपके दाम्पत्य जीवन, पारिवारिक जीवन में उथल पुथल तो मचाएंगे। हालांकि अप्रैल में देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में आएंगे तो उथल पुथल थोड़ा समाप्त होगा, लेकिन चांडाल दोष के कारण थोड़ी मुश्किलें यहाँ पे रहेंगे। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए छोटी मोटी मुश्किलें हैं, लेकिन यह साल मिला जुला हुआ रहेगा। चौथे भाव में राहु थोड़ी बहुत मानसिक टेंशन देगा, लेकिन जो विद्यार्थी हैं उनको एकाग्रता बनाकर रखनी होगी और ख़ासकर जिन विद्यार्थियों छात्रों को विदेशी संस्था में दाखिल दाखिला लेने का इंतजार था, वो सपना भी पूरा होगा, क्योंकि विदेश जाने के योग बने हुए हैं, विदेश से लाभ के योग बने हुए हैं। तो मानसिक तनाव तो थोड़ा सा रहेगा क्योंकि चढ़ती हुई ढैया है और अचानक से थोड़ा सा स्वास्थ्य की परेशानी हो सकती है, लेकिन देवगुरु बृहस्पति तमाम चीज़ों में रक्षा करेंगे, पर फिर भी आपको सावधानी बनाए रखना है। देखिए तो 30 अक्टूबर को राहु भी राशि परिवर्तन करेंगे और आपके कर्म स्थान से निकलकर भाग्य स्थान में प्रवेश करेंगे और केतु का गोचर आपके तीसरे भाव में होगा, यानी कि लंबी दूरी की यात्रा के लिए ये पीरियड बहुत अच्छा रहेगा और ये गोचर आपके लिए शुभ फल लेकर आया है। एक और तो शनिदेव का प्रभाव आपके अष्टम भाव पर है तो मानसिक टेंशन को थोड़ा बढ़ाएगा, तनाव बढ़ाएगा, लेकिन करियर के मामलों में अगर आप चीज़ों को स्थिरता से करें तो उत्तम है, नहीं तो करियर में भी प्रभावित करते दिखेंगे शनिदेव।
देवगुरु बृहस्पति नवम भाव में आने से पूर्ण दृष्टि आपकी राशि पर डालेंगे, इसलिए आप अच्छा सोचेंगे, अच्छा निर्णय लेंगे और बड़ा और शानदार शुभ अवसर आपको प्राप्त होगा। मुश्किल से मुश्किल काम भी आप अपनी चतुराई से ठीक कर लेंगे, लेकिन स्वास्थ्य को प्रभावित कर रहे हैं यहाँ पर अष्टम भाव में आकर, तो देवगुरु बृहस्पति दूसरी तरफ आपकी रक्षा भी करेंगे। कहने का तात्पर्य कि यहाँ अष्टम भाव का शनि थोड़ा टेंशन देगा, लेकिन उतरता हुआ ढैया आपके लिए बढ़िया रहेगा। तो हम फिर मिलेंगे बहुत सारी जानकारियों के साथ। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।